हेलो इट्स टैनर्ड स्टूडेंट्स आज हम हमारा साइन्स का सिक्स चैप्टर देखेंगे कंबस्टन एंड फ्लेम हमारे देली लाइफ में बहुत से अलग-अलग से फ्यूल देखे हैं जो हो घर पे यूस होता है इंडस्ट्रीज में यूस होता है आटो मुबाइल कंपनी यह सारी चीजँ हैं तो मुझे बअन छेजैने छेजँ जले लो लेकिन जब हम इसे बर्न करते हैं जलाते हैं तो इसकी सारे की प्रापटी इस क्या होती है अलग-अलग जाने पर कुछ बीना फ्लेम के जलते हैं से ज्यादा दूआ निकलता है यह सारी चीज़ अलग- सबस्टेंगे हैं, तोदाण देख ञगे, थार कोल आसे taką क्लसुन क्वे हूता है, गर दैगे हमें, उनाफ घर्ल, का और सना होест और प्रोसस जिसमें जो सब्स्टेंज स्वंहें और आकॡ्सेजन के साथ आध से क्या कहते है हमें성을 खणत से और झायन यह कंबस्टेबल शेमल को श्चूक भी हो सकतर अधार SER आख till लिकविडешंद और गयस दरका है कभी कभी लाइट भी रिलीस होता है यह के साथ कमबस्टेबल सबस्टेबल फूलते हैं और इसे फ्यूल भी बल सकते हैं ही तो यesi इस पिक्चर में दिया है, ाब कंबर्शन का एक अप्टिविटी के जैसे एक्जांपल दिया है, इस एक्जांपल में देखो यह जो केंडल है, यह कंडल जल रहा है है यह फ्रीली जल रहा है, तो फर्स्ट केस में क्या हो रहा है जो एर है वो एंटर हो रहा है नीचे से भी एंटर हो रहा है तो नीचे से एंटर हो ही रहा है तो उसके वज़े से वो कैंडल जल रहा है second case, case में क्या हो रहा है, जो air है, वो enter नहीं हो रहा है नीचे से, तो इसके वाज़े से क्या है, flame जो है, वो flicker हो रहा है, मतलब वो बूज जाने का, इसमें chances है हमारा, फिर नेक्स्ट थर्ड केस में क्या हो रहा है जो फले में वो पूरा बंद हो जा रहा है बुच जा रहा है क्योंकि वहां पे एर नहीं जा पा रहा है तो इससे हम इजली समझ सकते हैं कि ऑक्सिजन अगर रहेगा तो ही कंबस्टिबल combustion हो सकता है combustion जो है वो process में substance oxygen से react होता है यह हम इस example से easily समझ सकते next हम देखेंगे कि lowest temperature जिसमें जो substance fire उसमें आग लग साती है catches fire उस temperature को हम ignition temperature कहते हैं अब जैसे कि why a magic does not catch fire on its own room temperature अगर magic stick को हम room temperature में ऐसे ही रख रहे है ऐसे ही room में रखा है तो वो क्यों नहीं burn होता है लेकिन हम जैसी उसे rub करते हैं उस match box पे तो वो तुरंत वो burn हो जाता है तो यह क्यों तो वो ignition temperature के वज़े से जब तक हम उस substance को उतने lowest temperature में रखेंगे तब तक वो उसका ignition temperature है तब उतना temp अगर तब तक उसमें आग नहीं लगेगी जैसे ही वो temperature उसका lower हो जाएगा तब जाकर उसमें वो fire लग जाएगा अब हमने देखा होगा वीडियोस में मुवीस में देखा होगा कि हम कुछ fry कर रहे होते food frying होता है उसमें भी cooking oil में भी आग लग जाती है मतलम straw पे वो on में रहता है तो वो आग लग जाती है तो वो कैसे है वो सारी चीज़े इसी ignition temperature के वज़े से होती है kerosene oil और wood जो है वो हमेशा room temperature में रखने से fire नहीं लगती है उसमें लेकिन अगर हम kerosene oil को heat करेंगे थोड़ा तो वो तुरंद क्या हो जाएगा उसमें fire लग जाएगा और अगर wood को भी heat करेंगे थोड़ा it would still not catch fire wood को heat करेंगे तो उसमें नहीं fire उतना जल्दी आग नहीं लगता है इसका मतलम क्या है ignition temperature जो है kerosene का वो wood से low है तो इसका ये मतलम है कि हमें kerosene oil को store करने के लिए हमें थोड़ा care करना पड़ेगा उसे वैसे temperature में रखना पड़ेगा तो ये सारी चीज़ें ignition temperature ये हमें क्यों useful है जिससे हमें प्राता चलता है कि कौन से substance को burn होने में कितना temperature रहता है तो इससे हम safety भी उसे रख सकते है आप कुछ substance असे होते हैं कि जिसका low बहुत ही low होता है ignition temperature और easily उसमें आग लग सकती है और वो भी आग भी flame के साथ तो उस substance को inflammable substance कहा जाता है जैसे petrol, alcohol, liquefied petrol, LPG जो हम घर में cylinders use करते हैं यह सारी चीजे inflammable substance होती है इसमें easily आग लग सकता है देखा होगा कि petrol थोड़ा सा रहेगा उसमें अगर थोड़ा से एक माचिस की तिल्ली भी लग जाएगी तो उसमें easily fire हो जाता है तो अब हमने देखा कि आप कैसे लगते हैं अब हम देखेंगे कि इसे कंट्रोल कैसे किया जा सकता है अब देखा होगा कि city town में fire brigade जरूरी एक ना एक तो होता ही होता है कहीं भी अगर आग लग जाती तो fire brigade आते हैं फिर उसमें water से वो fire मिटाते बुजा देते हैं water जो है वो combustible materials को cool कर देता है जिसके वज़े से उसका temperature जो है वो बहुत below हो जाता है उसका ignition temperature से वो बहुत ही नीचे चले जाता है तो इसके वज़े से क्या हो जाता है वो आग और ज़्यादा बढ़ने से बच जाता है और जो water vapor है वो भी और सराउंड कर देता है जो भी फ्यूल है एर जहां पर उसे supply of oxygen और heat अगर उदर temperature जो भी beyond ignition temperature है तो fire जो है वो easily control हो सकता है इस सारे requirement के लिए जो भी job है fire extinguisher का इनका यही main रहता है उनका main aim वो जल्दी से जल्दी fire को बुजाने की भी कोशिस करते हैं और आगे फैले ना वो भी वो कोशिस करते हैं mostly सारे institutes में even हमारे schools में हर जगा तुमने देखा होगा यह fire extinguisher होता है यह fire extinguisher हर जगा पे क्यो रहता है कि 84 सी भी अगर कुछ fire हो गया fire accident हो गया तो वहाँ पे easily इस से और जो आग लगी है उसे बुझा सकते है इसमें mainly क्या होता है carbon dioxide जो भी co2 present होता है जो easily हमें help करता है आग को बुझाने के लिए अब हम देखेंगे types of combustion अलगलग types of combustion कैसे होता है अब जो gas burn होता है rapidly बहुत ही fast और heat और light produce करता है उस combustion को हम क्या कहते है rapid combustion करते है यह सारे substance जो phosphorus जो air में और room temperature में burn हो जाते है यह ऐसे substance होते है और एक next type of combustion जिसमें material जो है suddenly burst हो जाता है यानि फूट जाता है burst होता है और flames निकलते है उसमें से वो without application of apparent cause उससे कौन सा combustion कहते है spontaneous combustion कहते है generally सारे festival days में हम fireworks use करते है fireworks से नहीं पटाके festival days में cracker जो है वो ignited sudden reaction होता है evolution of heat होता है उसमें light भी आता है sound भी आता है तो इसमें यह actual में sound आता कहां से इसमें बहुत सारे amount of gas होते है और इसकी वो अलग-अलग gases के वज़े से reaction के वज़े से यह होता है और उस reaction को क्या कहते है explosion कहते है और वो जो explosion है वो एक pressure उसमें apply होता है वो cracker में तब जाके वो हमें वो देखने को मिलता है next हम flame के बारे में पढ़ेंगे flame कभी देखा होगा LPG का flame LPG flame यानि घर में जो वो कैसा रहता है उसका color अलग रहता है हम जो normal आग में देखते है वो color अलग रहता है लेकिन यह LPG में अलग रहता है siya picture में दिया है candle का flame है वो थोड़ा yellowish color है but जो हम घर में gas tower में यूज करते है उसका जो flame है वो कैसा है blue color में burn हो रहा है तो यह difference है flame में भी अलग अलग चीज़ों की अलग अलग flames होती है next हम देखेंगे structure of flame flame का structure कैसा देखो इसका भी अलग अलग structure होता है जो substance vaporize होता है burning के time पे और flame देता है जैसे की kerosene oil, molten box यह wax और यह सारी चीज़े vaporize होती है और flame प्रड्यूस करती है चार कोल भी अलग लेकिन चार कोल क्या होता है वो vaporize नहीं होता है तो इसलिए इसके वज़े से क्या होता है flame इसमें नहीं आते है जो चीज़ वेपराइज होती है उसमें flame होती है जैसे की देखो एक candle flame है यह कैसा है steady है तो अब इसमें अगर एक glass plate डाल रहे तो क्या हो रहा है उसके पर हम glass plate रखेंगे तो उसके flame में कुछ ना कुछ difference हमें दिखेगा तो 10 second के बाद हम अगर दिखेंगे तो कुछ अलग दिखेगा उसके बाद फिर वो वापस circular blackest ring दिखेगा हमें उसमें जो वो glass plate के वज़े से आया होगा फिर वो जो ring फॉर्म हुआ है वो इंडिकेट करेगा कि जो भी unburned जो जला नहीं है carbon particles वो उसके रूम में ये जो zone है उसमें प्रेजन रहेगा वो flames में अब अगर हम उसमें एक वायर को अगर उसके जो flame से उसमें डालेंगे 30 seconds के लिए तो हम देखेंगे कि थोड़े टाइम के बाद उसके flame में कुछ और एक अलग ही उसका कुछ हमें देखने को मिलेगा flame में एक छोटा सा हलका सा red color part हमें देखने को मिलेगा see, इस picture में दिया है जो भी different zone से candle flame के वो यहां पे दिया है easily हमें पता चलता है को कौन से zone को क्या कहते है next हम देखेंगे कि fuel किसे कहते है fuel, जो substance हमने पहले भी पढ़ा कि जो substance जो है वो combustible process कर रहा है वो substance को हम क्या कहते है fuel कहते है जो भी fuel है वो readily available होता है mostly cheap भी होता है और easily air में moderate rate में वो burn हो जाता है और हमें large amount of heat देता है वो it does not leave behind any undesirable substance और कुछ वो कुछ ऐसे उसके कुछ चीजे waste भी नहीं होती है जितने भी है बन हो जाते है जो भी probably no fuel that could be considered as ideal fuel ऐसा कोई भी fuel नहीं है fuels जो है वो अलग-अलग types के होते है उसके अलग-अलग requirements होते है particular हमारे अलग-अलग use होते है और अलग-अलग fuels के अलग-अलग cost भी होते है कुछ fuels जो है वो किसी के comparison में cheap भी होते है अब next हम देखेंगे fuel efficiency क्या होता है fuel efficiency जो है जो amount of heat energy produce हो रहा है एक complete combustion में 1 kg fuel जो रहेगा वो calorific value हो जाएगा उसका और जो जो calorific value है वो unit में उसका particular unit होता है जिसमें उसे express किया जाता है उस unit को हम क्या कहते है kilo joule per kg केजी पर kg भी लिखते है और यह जो calorific value है कुछ fuels के यहाँ पर देखो table में दिये है किसका कितना value है next जो है हम देखेंगे कि burning of fuels lead to harmful product अब क्या harm होता है हमें अब हम देखेंगे कि carbon fuel को जैसे carbon fuels जैसे की wood, coal, petroleum यह सारी चीज़े जो unburned carbon particles release करती है यह जो fine particles है यह pollutant करते है respiratory diseases आ सकते है asthma जैसे diseases भी आ सकते है यह सारी चीज़े यह burn होने में release करती है अब अगर next point यह है कि incomplete combustion होगा अगर कुछ fuel का तो carbon monoxide gas वो release करता है जो बहुत ही poisonous gas है और यह इतना dangerous है कि burn coal in a closed room और close अगर किसी बंद कमरे में यह चीज़ों को अगर जलाएंगे तो इसका बहुत ही dangerous effect होगा और यह जो carbon monoxide gas है यह एक person को भी मार डाल सकता है अगर कोई सो रहा है उस room में तो उससे भी वो मार डाल सकता है उतना powerful होता है अब next point यह है कि combustion of most fuel release carbon mostly सारे carbon dioxide release करते है जो environment के लिए बहुत ही नुक्साइए तो इसके वज़े से क्या होता है carbon dioxide का increase हो जाते है concentration air में और जिसके वज़े से क्या हो जाता है global warming increase हो जाता है next burning of coal और diesel जो है वो sulfur release करता है sulfur dioxide gas रिलिस करता है और यह extremely suffocating और corrosive gas है और petrol engine of gaseous oxide of nitrogen इससे क्या petrol engine से इन क्या निकलता है gaseous nitrogen oxide और oxide of sulfur और nitrogen जो है वो rain water में भी mix हो जाते और acid बना देते जिसके वज़े से acid rain होते है और यह acid rain जो है वो crops के लिए हामफूल है soil के लिए building के लिए सारी चीज़ों के लिए हामफूल है यह हमने पहले के class में पढ़ जुके है और जो यह diesel और petrol को हम use कर रहे है automobiles में इसे हमें CNG से replace करना चाहिए CNG जो है वो compressed natural gas जिसका फुलफा में वो pollute कम करता है और nature के लिए बहुत कमी उसमें जादे हामफूल नहीं है तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए CNG उस करना चाहिए petrol डीजल के जगा पे और CNG जो है वो एक clean air fuel है